हाई गाईस, ऐस्सेलाम अलेकॉम, कैसे हैं आप सब लोग, छोपली आप सब लोग ठीक होंगे, खरी अच्छा होंगे, फर्स क्लास होंगे, सबसे पहलो तो आप लोग सोच रहे होंगे कि मैंने मुझ पे क्या लगाया हुगा है, वो मैं आपको बात में बताती हूँ, सबसे तो मैं तरफ से सबको हैपी न्यू यर, बहुत धेर सारी दुआएं, बहुत धेर सारा प्यार, नया साल आप लोग के लिए बहुत धेर सारी खुश्यां लेकिया है, अब हम चलते हैं वीडियो की तरफ, और मैं आपको बताती हूँ के यह मैंने मुझ पे क्या लगाया मैं स्किन बहुत दी हाइडरेटेड और रफ फील होती है, तो अगर आपके साथ भी ऐसा होता है, तो यह वीडियो आप लोगों ने जरूर देखनी है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आप लोगों को आपके इन सारे इशूस काना एक बहुत अच्छा सा और बहुत असान सा स कोई ड्राइनस नहीं है, चलते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं, मैं आपको जो मास्क है वो बनाना दिखाती हूं और मूद होके मैं आती हूं और शुरू में मैं आपको रिजर्ट्स दिखा देने हैं और देखिएगा बहुत फर्स क्लास किसम के इसके रिजर्ट्स चलते हैं और हम देखते हैं कि हमने किस तरह से इस बास को बनाना है ये मैं यहां पे जी मूद होके आगई हूँ और इसको आपने 10 से 15 मिनट तक लगा के रखना है जिलों की स्किन एक्स्ट्रीम किसम की ज्राया है वो 15 मिनट लगा लें जिननों की skin normal to oily है combination है वो 10 minute लगा सकते हैं अब हम देखते हैं कि हमें इसके लिए क्या क्या चीजें चाहिए और हमने इसको कैसे बनाना है सबसे पहले तो आपको बनाने के लिए कोई भी घर में कोई भी कॉली शॉली पड़ी है वो ले लें उसके बाद ये हल्दी का पेस्ट मैंने अलरीडी बना के रखा हुआ था फ्रिज के अंदर आपने इस तरहां से हल्दी का पेस्ट लेना है और कितनी amount आपको चाहिए आपको अपने face के according चाहिए आप इसको अपने hands पी भी लगा सकते हैं अगर आपने हाथों पर लगाना है तो अब ज़्यादा quantity में बना लें मुर्प मूँछंयास है इतनी सी quantity ही लूँगी और इतनी सी quantity आप लोगोंने ले लेनी है उसके बाद आपने इसको क्या करना है आपने इस तरह से इसको mix करना है ताके ये बिल्कुल एक अच्छा सा इसका पेस्ट बन जाए उसके बाद आपको चाहिए जी रोगने बादाम आलमोड ओयल ये यार हर जगा अवेलिबल है अब ग्रोसरी करने चाहेंगे हर शौप पर ये अवेलिबल होता है और ऌलमड ओयल को हम केरियर ओयल भी कहते हैं क्यों कहते हैं? क्युका अमड्वल के साथ अब कोई भी प्राट, ब्रॉड़क्ट, कोई भी चीज, कोई भी ओयल मिक्स करते हैं तो वो आपके स्किन में जाद अच्छे से अब्सभर होता है और इसके आपको कितने Sapphire चाहिए इसके आपको चाहिए अपनी स्किन के अपने स्किन साभ से अपने स्किन एडरी आइद करिए मतलब मैक्सिमम आपने तीन से जो पांच ड्रॉप्स हैं फो इसके एड़ करने हैं जब हम Almond Oil Mir Więks करते है न तो इसका जो पेस्ट है वो बहुत ही ठिक हो जाता है तो आपको थोड़ा सा मसला होगा इसको मिक्स करने में लेकिन आप एक से दो मिनट इसको मिक्स करेंगे ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा उसके बाद हमने इसके अंदर एड़ करना है जी अलो वेरा जेल अगर तो आपके पास औरगानिक है आप वो एड़ कर लेंगे मेरे पास पड़ी भी थी जी मिनी सू की अलो वेरा जेल ये बहुत अच्छी है तो ये वाली मैं यूस करी हूँ ये मैंने आज से कोई 6-7 महीने पहले ली थी और ये मिलती है अपने इसकी क्वांटिटी लेनी है इतनी है अपना जो ब्रश है आपने भर के इसके अंदर डालना है क्योंकि जो पेस्ट होता है वो अलड़ी बहुत थिक होता है और वो आप अप्लाइन नहीं कर सकते है अपने मूँ पे तो इसको थोड़ा सा लीकुडी फॉर्मिल आने के लिए हम लोगों ने इतना जो अलो वेरा जेल है वो इसके अंदर मिक्स करना है अगर घर में आपके पौदिश हो दे हैं तो आप और गैनिक ले ले लें वरना आप बजार का भी उसकर सकते हैं और यह आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं इसका जो पेस्ट है वो इसको मिक्स करी हूँ लेकिन पेस्ट अलड़ी अभी भी बहुत ज़दा थिक है आपने स्पिल लगे रहने ठीक हो गया उसके बाद बारी आती है जी रोज वाटर आड़ करने की यह मैं यूज कर रही हूँ मरहबा का रोज वाटर यह भी यार हर जगा विलिबल है अब ग्रोसरी शॉपिंग करने जाएं बाहर वहां से एक उठा लिया करें अगर आपने डिया वै मास्क नहीं भी बनाना किसी और चीज में यूज नहीं भी करना तो भी आप यह वारी जो बाटर है ना मरहबा का रोज वाटर है इसको आप लेके तो फ्रिज में रख लिया करें आते जाते आप अपने मूँ पे स्प्रे करें और बस फॉरं से आपक स्किन ठीक है रोज वाटर एड करने के बाद आप देख सकते हैं जो हमारा मिक्सचर है वो अच्छा सा लीकुडी फॉम में आ गया है अब हम इसको अपलाई करेंगे और अपलाई करने से पहले हैडबंड वगरा सारा कुछ लगा लें वरना सारे का सारे का सारा जो मास्क न आना जब आप लोगोने ठंडे पानी से तो और भी आप लोगों को प्रॉब्लम होनी है फिर आप लोगोने कहना है यह क्या मैंने बता दिया आपको ठीक है तो पहले बता रही हूं कि पीछे हेडबंड करके बालों को लगा लें फिर इसकी अप्लिकेशन करें उसके बाद ह हम इसको अप्लाइ करना स्टार्ट करेंगे अप्लाइ करने से पहले मैं बता दू आपकी स्किन जो है ना वो बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए क्लियर से मुराद यह है कि आपकी जो स्किन है वो बिल्कुल साफ होनी चाहिए या तो अपना मूँ जो है उसको धोले साबून से face wash से या फिर इसके इलावा अगर आपने नहीं धोना है तो आप कोई भी जो wipes होती है उससे अपना जो face है उसको clear कर सकते है और इसको आपने अच्छे तरीके से इसकी जो layer है ना वो अपने face पे apply कर देनी है अपने इसकी बहुत ही light सी layer लगानी है क्योंकि इसके अंदर है जी almond oil जदा thick layer आपने नहीं लगानी और आपने इसको at least 10-15 मिनट देने है इसके इलावा आपने ऐसा बिलकुल नहीं करना कि आप एक दिन बनाएं यह mask और आप अगले दिन उसको store करके use करें थोड़ा सा mixture बनाएं उसी time आप इसको use कर लें अगले दिन बनाना है तो आप इसको दुबारा बना सकते हैं लेकिन ऐसा आप लोगों ने बिल्कुल नहीं करना कि एक दिन बनाया है उसके बाद इसको store किया और अगले दिन भी आपने उठा कि वही लगा लिया है ऐसा बिल्कुल नहीं करना है आने के बाद हमने at least 10 मिनट तक wait करना है और 10 मिनट के बाद भी 10 से 15 मिनट के बाद भी जो mask होगा ना ये सूखेगा नहीं ये गिला गिला ही होगा और आपने इसको गिला गिला ही wash करना है और वाश करना है आपने ठेंडे पानी के साथ यह आप देख सकते हैं मैंने इतना सा मिक्स्चर बनाया था और उसमें से भी यह बच गया 10 मिनट तक इंदजार करें जिनकी एक्स्टर ड्राइ स्किन है वो 15 मिनट तक बता चुकी है और जिनकी कॉंबिनेशन स्किन है या जिनकी ओयले स्किन है वो 10 मिनट तक 7 तू 10 मिनट तक लगा सकते हैं और यह मैं यहां पर दुबार आपको दिखा रही हूँ कि मूद होने के बाद मेरी स्किन फिट किसम की गलो करी है यह आप देख सकते हैं इस मास्क के क्लियर रिजल्ट्स मैंने मूद हो लिया दस मिनट बाद आपने इसको वाश कर देना है और फॉरण से आपको फील होगा कि आपकी जो स्किन है उसको नई जिन्दगी मिल गई है तो आप लोगों ने भी इस मास्क को जरूर ट्राइ करना है अगर आप ट्राइ करें तो मुझे जरूर बताइएगा इंस्टिग्राम पे I hope you guys like the video और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो give this video a huge thumbs up और अगर अभी तक आप में मेरे चैनल को subscribe नहीं किया तो फॉरण से नीचे जाएं और मेरे चैनल को subscribe कर दें Thank you so much for watching I love you guys so much Allah Hafiz अपना बहुत रिए सरा ख्याल रखें Bye